हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Defence Tutor में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने प्रोबेबिलिटी के लेक्चर नंबर टू को। यह आपके वीडियोस आपको पता है कि Navik Gd के रिगार्डिंग है और जीडी में आपके सेक्शन टू होते हैं, दो सेक्शन में एग्जामिनेशन होते हैं, तो सेक्शन टू का यह मैथ्स का लेक्चर है, ठीक है। तो इससे पहले प्रोबेबिलिटी पे एक और भी लेक्चर्स हमने दे दिया है, तो जिन लोगों ने उन लेक्चर्स को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाइए, आपको सारे लेक्चर्स वहाँ पे मिल जाएंगे। और भी अदर चैप्टर्स के रिगार्डिंग भी हमने वीडियोज़ आपको प्रोवाइड करवाया है, सारे वीडियोज़ एक ही प्लेलिस्ट में डाल दिया गया है, तो जाइए सभी वीडियोज़ को देखिए। आप सभी वीडियोज़ को देख लेते हैं तो आपको मैथमेटिक्स के सारे सिलेबस, आपके जो भी टॉपिक्स पढ़ रहे हैं वो खत्म हो जाएंगे। ये प्रोबेबिलिटी है, प्रोबेबिलिटी के बाद आपको हम टू डी पढ़ाएंगे और टू डी के बाद आपका कह सकते हैं कि पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने इस वीडियोज़ की ओर। आप सभी स्टूडेंट्स के एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग हमने आपको लिए फ्री में ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट्स भी अरेंज किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं, तो जाइए उन सभी प्रैक्टिस सेट्स को भी आप जरूर दीजिए, ठीक है। और जो भी इंस्ट्रक्शंस वहाँ पे कहा जाता है, फॉलो करने के लिए कहा जाता है, उसे जरूर फॉलो कीजिएगा, जिससे कि टीम को हेल्प होगा, तो वो आपके लिए और भी अधिक वीडियोस, सॉरी, और भी अधिक आपके लिए प्रैक्टिस सेट्स दे पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन देख सकते हैं। तो हमारा जो क्वेश्चन है, इससे पहले जो हमने बताया था वीडियोस नंबर वन में, यानी प्रोबेबिलिटी के लेक्चर नंबर वन में, वो बेसिक था वहाँ पे, और यहाँ पे इस वीडियो से थोड़ा थोड़ा अच्छे क्वेश्चंस हम क्या करेंगे, बढ़ते चलेंगे, ठीक है, थोड़ा थोड़ा अच्छे क्वेश्चंस करते चलेंगे। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन में पूछा जा रहा है आपसे कि यदि तीन सिक्के एक साथ उछाले जाए तो दो हेड आने की प्रायिकता क्या है, ठीक है। If three coins are toss simultaneously what is the probability of getting two heads. अगर तीन कॉइन्स को क्या करते हैं हम, तीन कॉइन्स को क्या करते हैं, एक साथ उछालते हैं। साइमल्टेनियसली मतलब क्या होता है, एक साथ उछालना, विदाउट टाइम टेकन, यानी बिना किसी भी सिक्के के समय उछालने के बीच गैप लिए हुए, यानी तीनों सिक्का को हम एक साथ उछालेंगे, कोई भी गैप नहीं होगा उनके बीच में। तो पूछा जा रहा है आपसे कि what is the probability of getting two heads, तो दो हेड्स आने के प्रोबेबिलिटी क्या होंगे, what is the probability of getting two heads, ठीक है। तो कैसे फाइंड करेंगे इसको बताइए। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जब दो सिक्के को उछाला जाता है तो हमारा जो total possible number of outcomes होगा वो कितना होगा आपका, तो वो होगा, आपको हमने बताया था कि दो सिक्का है, एक सिक्का का पॉसिबल आउटकम्स टू होगा, कैसे, एक हेड या फिर एक टेल, ठीक है। तो दो पॉसिबल आउटकम्स हो गए, तो दो सिक्का को उछाला जा रहा है तो टू इंटू टू, तो कितना हो गया आपका टोटल फोर आउटकम्स हो गए, ठीक है। आपसे पूछा जा रहा है कि दो हेड आने की, सॉरी तीन सिक्का है ना, दो सिक्का नहीं सॉरी तीन सिक्का है, तो क्या हो गया इंटू टू कर देंगे तीन बार, तो ये कितना हो गया आपका एट हो गया। आपसे पूछा जा रहा है कि दो हेड आने की प्रायिकता क्या होगी, दो हेड आने की प्रायिकता क्या होगी। तो देखिए मैक्सिमम हमारा क्या हो सकता है कि तीनों सिक्का पर, तीनों सिक्का पर क्या हो हमारा हेड हेड हो, ठीक है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे दो हेड आने की प्रोबेबिलिटी आपसे पूछा जा रहा है, तो हमारा जो एनी हो जाएगा वो किसके बराबर हो जाएगा, तो हमारे तीनों सिक्का को उछालने पर क्या होना चाहिए आपके, तो दो हेड आने की प्रायिकता क्या होगी, यानी तीनों में किसी पे भी दो हेड, यानी ऐसा हो पॉसिबल, पॉसिबिलिटी ऐसा हो हेड हेड टेल, या फिर टेल हेड हेड, या फिर हेड टेल हेड, इस प्रकार से पॉसिबिलिटी होना चाहिए, इस प्रकार से पॉसिबिलिटी होना चाहिए ना, ठीक है। तो ऐसा पॉसिबिलिटी कितना होगा, तो यही तीन पॉसिबिलिटी होगा, क्या होगा हमारा, यही तीन पॉसिबिलिटी होगा। और इसी तीन पॉसिबिलिटी को आप किस तरीके से लिख सकते हैं, तो आप इसको थ्री सी टू इस तरीके से भी लिख सकते हैं। और थ्री सी टू का वैल्यू अगर आप निकालते हैं तो factorial three upon factorial two into factorial one equal to क्या होगा आपका थ्री के बराबर होगा। और हमारा जो तीनों पॉसिबिलिटी है वो यही पॉसिबिलिटी है जो कि हमने यहाँ पे लिख कर ही बता दिया है और हमने आपको यहाँ पे बता दिया है इस तरीके से भी। ये आपको काम कब आएगा, जब आपको मान लेते हैं आठ सिक्का दे दिया जाता और उसमें से पूछा जाता कि बताइए आठ सिक्का को एक साथ उछाला जा रहा है और वहाँ पर आपको दो हेड आने का प्रायिकता क्या होगा, ठीक है। तो उस समय आपको ये लगाना होता है। कैसे लगाते हैं आप, तो एट सी टू लगाते, क्या लगाते, एट सी टू लगाते। और यहाँ से जो हमारा वैल्यू आता वो क्या होता, हमारा एनी आता, यानी हमारा जो फेवरेबल आउटकम्स है वो आ जाता, ठीक है। अब आप सोच रहे सर एन सी टू या फिर ये थ्री सी टू जो है आप वो कैसे कर रहे हैं, तो हमने आपको जब कह सकते हैं कि परमुटेशन पढ़ा रहे थे तो वहाँ पे हमने आपको बताया था, क्या बताया था कि जैसे मान लेते हैं आपके पास किसी भी बैग में दस बॉल है और उसमें से आपको दो बॉल को निकालना है तो आप कैसे निकालते थे, तो टेन सी टू करके निकालते थे, ठीक है। तो उसी प्रकार से यहाँ भी हमारा कॉम्बिनेशन का होता है कि तीन हमारे पास सिक्का है, तीनों पे हेड आ सकते हैं, तो उसमें से दो हेड आने का प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगा, तो थ्री सी टू करके हो जाएगा। उसमें से दो हेड आने कैसे हम निकाल सकते हैं, तो थ्री सी टू करके निकाल सकते हैं, ठीक है। इस कारण से हमने इसको ऐसा लिखा। ये जब हमारा हो गया यहाँ पे तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगा हमारा बताइए, तो प्रोबेबिलिटी हो जाएगा एन ई। देखिए प्रोबेबिलिटी में क्या होता है कि बाइनोमियल थ्योरम और आपके परमुटेशन, इन दोनों का क्या होता है आपको उसमें उपयोग होता है, उसमें क्या होता है उसका यूज होता है, ठीक है। तो उन दोनों चैप्टर्स के बारे में भी आपको जानना जरूरी होता है, ठीक है। चलिए, तो ये क्या हो गया आपका N E upon N S हो गया। एन ई क्या हो गया आपका बताइए, एन ई हो गया हमारा थ्री और एन एस क्या हो गया हमारा एट हो गया। तो three upon eight is the right answer, option number C, ठीक है। समझ रहे हैं क्वेश्चन नंबर वन को, तो इस तरीके से बनाना है। देखिए एक क्वेश्चन में हमने इतना आपको समय दिया है तो आने वाले जो भी क्वेश्चन होंगे उसमें आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू में है दो सिक्कों, क्या है, दो सिक्कों को एक साथ उछाला जाता है तो दो शीर्ष यानी हेड के ऊपर आने की प्रायिकता क्या होगी, ठीक है। What is the probability that two heads come up when two coins are tossed simultaneously. जब दो सिक्कों को एक साथ उछालेंगे तो दो हेड आने की प्रायिकता क्या होगी, तो देखिए दो हेड हमारे दो सिक्कों को उछालने पर कब आ सकता है बताइए, कब आ सकता है, जब दोनों सिक्कों पे क्या हमारा हेड हो, यही पॉसिबिलिटी होगा। दूसरा कोई पॉसिबिलिटी हो सकता है क्या, तो नहीं हो सकता है, ठीक है। क्योंकि दो सिक्कों को उछालेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा दोनों हेड, दोनों सिक्के पे हेड आ जाए, यही तो पॉसिबिलिटी होगा ना ज़्यादा से ज़्यादा, उसका उसके अलावा तो कोई पॉसिबिलिटी होगा नहीं। तो यहाँ पे एन ई का वैल्यू क्या हो गया, वन हो गया। एन एस का वैल्यू कितना है आपका, सिक्स है, ठीक है। तो पी का वैल्यू कितना हो गया आपका, पी का वैल्यू हो गया N E upon N S, ठीक है। तो एन ई क्या है हमारा वन है और एन एस क्या अपॉन सिक्स है, तो one upon six is the right answer. क्या कुछ गलती हो गया, अच्छा एन एस सिक्स नहीं है, ठीक है, एन एस सिक्स नहीं है, दो सिक्का को उछाल रहे हैं तो हमारा क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा नीचे, ठीक है, क्या हो जाएगा फोर। तो यहाँ पे क्या होगा हमारा, यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा, तो one upon four is the right answer, option number B, ठीक है। ठीक है, क्या हो गया आपका one upon four is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा number third question. Number third में लिखा जा रहा है कि what is the probability of getting a head and tail when two coins are tossed simultaneously, ठीक है। कहा जा रहा है कि जब दो कॉइन्स को एक साथ हम क्या करते हैं उछालते हैं तो क्या प्रोबेबिलिटी होगा क्या होने का, क्या प्रोबेबिलिटी होगा एक टेल और एक आपके हेड आने का, ठीक है। दो सिक्कों को एक साथ उछालने पर एक हेड एवं एक टेल आने की क्या प्रायिकता होगी, ठीक है। तो दो सिक्कों को उछालेंगे तो हमारा जो एन एस होगा यानी टोटल पॉसिबल आउटकम्स को कितना होगा, टू इंटू टू वो बराबर होगा आपके फोर के। एनी कितना हो जाएगा आपका, सबसे पहले तो इवेंट्स क्या क्या हो सकते हैं, यानी फेवरेबल आउटकम्स हमारा क्या क्या हो सकता है, एक पे हेड और एक पे टेल आने का। तो या तो हमारा एच टी आ जाए या तो क्या आ जाए हमारा टी एच आ जाए, यही दो हो सकता है। तो यहाँ से जो हमारा एन ई का वैल्यू हो जाएगा वो कितना हो जाएगा आपका, टू हो जाएगा, ठीक है। तो पी इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, probability equal to N E हो जाएगा अपॉन क्या हो जाएगा, एन एस हो जाएगा। एन ई का वैल्यू कितना है टू, एन एस का वैल्यू क्या है आपका फोर है, तो वन अपॉन टू क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर कौन सा है, A is the correct answer, ठीक है। ठीक है, क्या होगा इसका answer, one by two is the right answer. चलिए नेक्स्ट आपका है number fourth question. Number fourth में लिखा जा रहा है कि what is the probability of getting a tail on all three coins when three coins are tossed simultaneously, ठीक है। कहा जा रहा है कि क्या प्रोबेबिलिटी होगा कि अगर तीन कॉइन्स को टॉस करते हैं और तीनों पे क्या हो जाए हमारे on tail on all three, यानी तीनों पे क्या हो जाए हमारा टेल आ जाए, ठीक है। तो अब बताइए कि यहाँ पे इवेंट हमारा क्या हो सकता है, तीनों पे टेल आ जाए, तो तीनों पे टेल आने का एक ही पॉसिबिलिटी हो सकता है, तीनों पे टी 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 रहे यानी तीनों पे टेल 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 रहे, ठीक है। तो हमारा यहाँ से एनी का वैल्यू कितना हो जाएगा, फेवरेबल आउटकम्स वो कितना हो जाएगा आपका वन हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा आपका वन हो जाएगा, एक ही पॉसिबल ऐसा पॉसिबिलिटी हो सकता है। और एन एस का वैल्यू कितना है, तीन कॉइन है तो कितना होगा आपका टोटल पॉसिबल आउटकम्स, तो two into two into two यानी कितना एट। तो पी का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, एन ई हो जाएगा अपॉन क्या हो जाएगा आपका एन एस हो जाएगा। एन ई का वैल्यू कितना है हमारा वन पॉसिबल आउटकम्स है और एन एस कितना है एट है, तो वन अपॉन एट क्या होगा इसका आंसर होगा, ठीक है। मैच करेंगे option number C is the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नंबर फिफ्थ क्वेश्चन में लिखा जा रहा है कि what is the probability of getting the same number on both the dice when two dice are toss simultaneously, ठीक है। जब दो डाइस को क्या करते हैं, अगर हम टॉस करते हैं तो क्या प्रोबेबिलिटी होगा दोनों डाइस पे हमारे क्या हो सेम नंबर आए, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा फेवरेबल आउटकम्स है वो क्या हो सकता है, दोनों डाइस पे हमारा सेम नंबर आना चाहिए। तो यानी दोनों डाइस पे हमारा वन वन हो सकता है, दोनों डाइस पे हमारा क्या हो सकता है टू टू हो सकता है, दोनों डाइस पे हमारा थ्री थ्री हो सकता है, सेम नंबर है देख सकते हैं। दोनों डाइस पे फोर फोर भी हो सकता है, ये भी दोनों सेम नंबर है। दोनों डाइस पे फाइव फाइव भी हो सकता है, ये भी सेम नंबर है। दोनों डाइस पे सिक्स सिक्स भी हो सकता है, ये भी हमारा क्या है सेम नंबर है। हमारे पास यही फेवरेबल आउटकम्स आ सकते हैं जब हम दो किसी डाइस को थ्रो करें और दोनों पे सेम नंबर आए, ठीक है। तो यहाँ पे हमें एन ई का वैल्यू कितना मिल जा रहा है, तो सबको जोड़ लेंगे तो दो दो चार दो छः, ठीक है, कितना हो गया हमारा टोटल सिक्स हो गया। एन एस कितना हो जाएगा आपका, दो डाइस थ्रो कर रहे हैं, एक डाइस में छः पॉसिबल आउटकम्स हो सकते हैं और दूसरे डाइस में भी छः, तो टोटल कितना हो गया six six thirty six possible outcomes हो गए, ठीक है। यहाँ से हमारा पी का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो यहाँ से जो हमारा पी का वैल्यू होगा वो होगा आपका बताइए क्या, तो होगा आपका N E upon N S. N E का वैल्यू कितना है आपका सिक्स है और एन एस का वैल्यू कितना है छत्तीस है, तो ये क्या हो गया आपका one upon six is the right answer, option number D. क्या हो गया ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर क्या है हमारा सिक्स क्वेश्चन।
नंबर सिक्स क्वेश्चन में क्या लिखा जा रहा है पढ़िएगा। तो नंबर सिक्स में लिखा जा रहा है आपसे कि when two dice are thrown simultaneously, जब दो डाइस को क्या करते हैं एक साथ फेंकते हैं, the sum of the numbers on the dice is seven, ठीक है। तो जो दोनों डाइस पे हमारे जो नंबर्स आए उन नंबर्स का जो सम हो वो क्या हो आपके सेवन हो, ठीक है। फिर से सुनिए, जब दो डाइस को क्या करते हैं हम एक साथ फेंकते हैं तो जो उन दोनों डाइस पे जो हमारा नंबर आए वो क्या हो, उन दोनों डाइस पे जो नंबर आए उन दोनों का सम जो क्या होना चाहिए आपका सेवन होना चाहिए, ठीक है। ऐसा कितना हमारा पॉसिबिलिटी हमसे हमारा हो सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि हमारा ऐसा जो जोड़ने पर सेवन आए वो कितना ऐसा पॉसिबल आउटकम्स हो सकता है, ठीक है। तो देखिए अगर पहले डाइस पे वन आ जाए और दूसरे डाइस पे सिक्स आ जाए तो दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो गया, सेवन हो गया। ये हो सकता है, बिल्कुल सही है। हो सकता है ऐसा भी कि पहले डाइस पे क्या हो जाए टू आ जाए और दूसरे डाइस पे क्या हो जाए हमारा फाइव आ जाए, ठीक है, तब भी क्या हो जाएगा हमारा सेवन हो जाएगा, ठीक है। और क्या पॉसिबिलिटी हो सकता है, पहले डाइस पे हमारा थ्री आ जाए और दूसरे डाइस पे क्या आ जाए हमारा फोर आ जाए, ठीक है, ये भी पॉसिबिलिटी हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि पहले डाइस पे हमारा फोर आए और दूसरे डाइस पे थ्री आए, इन दोनों को तब भी जोड़ेंगे तो सेवन ही आएगा। या फिर ऐसा भी हो कि पहले डाइस पे फाइव आ जाए और दूसरे डाइस पे टू आ जाए, इन दोनों को जोड़ने पे भी सेवन आएगा, ठीक है। उसी प्रकार ये भी ऐसा भी हो सकता है कि जब पहले डाइस पे क्या हमारा सिक्स आया और दूसरे डाइस पे क्या हो वन आए, तब भी जोड़ेंगे तो हमारा सेवन ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम एन ई का वैल्यू निकालें तो वो कितना हो जाएगा, तो दो दो चार दो छः, यानी कितना हो गया अभी भी हमारे पास सिक्स हमारे टोटल फेवरेबल आउटकम्स हो गया। और एन एस का वैल्यू कितना हो जाएगा, दो डाइस फेंक रहे हैं तो सिक्स इंटू सिक्स कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। तो पी का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो पी का वैल्यू हो जाएगा एन ई हो जाएगा अपॉन क्या हो जाएगा आपका एन एस हो जाएगा, ठीक है। तो एन ई का वैल्यू कितना है सिक्स है, एन एस का वैल्यू कितना है छत्तीस है, तो one upon six is the right answer, option number B. क्या हो गया, option number B is the correct. समझ रहे हैं, बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नंबर सेवन क्वेश्चन। चलिए नंबर सेवन क्वेश्चन में क्या लिखा गया है पढ़िए। तो यहाँ पे लिखा जा रहा है कि what is the probability that sum of the above numbers is prime when two dice are thrown together. यानी जब दो डाइस को एक साथ फेंकते हैं हम, ठीक है, तो उन दोनों डाइस पे जो नंबर आता है और उन दोनों नंबर का सम जो है हमारा प्राइम हो, ऐसा कितना प्रोबेबिलिटी होगा, ठीक है। ठीक है, ऐसा कितना प्रोबेबिलिटी होगा कि जब हम दो डाइस को थ्रो करें और दोनों डाइस पे जो हमारा नंबर आए उन दोनों नंबर्स का अगर सम निकाले तो वो कितना हो हमारा, तो वो हो हमारा प्राइम नंबर, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले निकालते हैं हम जो फेवरेबल आउटकम्स हो सकता है ई, उसका वैल्यू, ठीक है। तो ई हमारा क्या क्या हो सकता है बताइए। तो, तो ई हमारा हो सकता है सबसे पहले अगर हम क्या करें, सबसे पहले हम देखते हैं अगर वन ले लेते हैं और आपका वन ले लेते हैं, यानी दोनों डाइस पे क्या हमारा नंबर वन वन आ जाए, इन दोनों को जोड़ेंगे तो वन प्लस वन कितना होता है, टू होता है, जो कि क्या है एक प्राइम है, बिल्कुल हमारा सही है, ये पॉसिबल आउटकम्स हो सकते हैं। फिर हमारा क्या हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है कि पहले डाइस पे क्या हो हमारा, पहले डाइस पे हमारा वन हो और दूसरे डाइस पे टू हो, ठीक है, पहले डाइस पे वन हो और दूसरे डाइस पे टू हो, ये भी हमारा हो सकता है, क्योंकि इसको भी जोड़ेंगे तो क्या होगा हमारा बताइए, तो ये भी हमारा हो जाएगा आपका थ्री, और थ्री भी क्या एक प्राइम है। फिर फिर क्या हो सकता है हमारा, तो फिर ऐसा भी हो सकता है कि पहले डाइस पे वन आ जाए, फिर क्या आ जाए फोर आ जाए, इसको भी जोड़ेंगे तो क्या आएगा फाइव, ये भी क्या हमारा प्राइम है। फिर आपका पहले डाइस पे वन आ जाए, फिर क्या आ जाए सिक्स आ जाए, सिक्स एक्स सेवन, ये भी प्राइम है। फिर दूसरे डाइस पे टू और वन हो जाए, ठीक है, पहले डाइस पे टू और दूसरे डाइस पे वन, ये भी हमारा जोड़ेंगे तो प्राइम ही होगा। फिर दो और तीन पाँच होता है, ये भी प्राइम है। और क्या हो सकता है आपका, दो और पाँच हो सकता है, ठीक है। दो पाँच के बाद दो से और कुछ बनेगा क्या, तो दो और छः आठ हो जाएगा, ये नहीं होगा। फिर तीन से बनेगा तो तीन और दो कितना होगा आपका, पाँच होगा। तीन और एक क्या होता है, चार हो जाता है। तीन तीन छः होता है और तीन चार क्या होता है, सात होता है, तो तीन चार भी बन जाएगा हमारा, ये भी प्राइम होगा। और तीन पाँच आठ होता है, ये भी नहीं होगा आपका, छः तीन नौ आपका ये भी नहीं होगा, ठीक है। तो चार से हो जाएगा पॉसिबल, तो चार एक हो जाएगा आपका, फिर क्या हो जाएगा, चार तीन हो जाएगा, चार तीन सात, और फिर क्या हो जाएगा आपका, नहीं होगा। फिर पाँच से बनेगा तो पाँच दो हो जाएगा, और पाँच दो और पाँच छः हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, पाँच छः भी हो जाएगा ना, तो छः पाँच ग्यारह होता है, ये भी प्राइम है। और क्या हो सकता है आपका, पाँच से फिर नहीं बनेगा, छः से बनेगा तो छः एक सात होता है, और छः और दो कितना होगा, आठ होगा, छः तीन नौ होगा, और छः पाँच चार भी नहीं होगा, छः चार दस हो जाता है ना, तो छः पाँच ग्यारह होता है, छः छः बारह होता है, ठीक है। तो सिक्स सिक्स फाइव होगा, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा एनी, यानी पॉसिबल आउटकम्स हो जाएगा। एनी का अगर वैल्यू निकालेंगे तो वो कितना हो जाएगा, सबको जोड़ेंगे तो तीन तीन छः तीन नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, ठीक है। एनी का वैल्यू कितना निकल गया, पंद्रह निकल गया। एन एस कितना है हमारा, दो डाइस है, तो ये क्या हो गया आपका, सिक्स का स्क्वायर यानी छत्तीस हो गया। तो पी का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, तो पी का वैल्यू हो जाएगा पंद्रह बटे छत्तीस, क्या हो गया, पंद्रह बटे छत्तीस। तो ये कितना हो जाएगा बताइए इसका वैल्यू, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन और, और ट्वेल्व से कर जाएगा, ठीक है। तो थ्री फाइव जा और थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा टू, यानी ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स। तो ये five upon twelve is the right answer, option number D. क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी हो गया। तो इस तरीके से बनाते हैं, ज़्यादा कुछ टफ नहीं है। आप प्रोबेबिलिटी जो होते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट को डर लगता है प्रोबेबिलिटी में, लेकिन आपको कोई डर नहीं लगेगा। हम जो भी लेक्चर्स यहाँ पे आपको दे रहे हैं उन सभी लेक्चर्स को अच्छे से देख लेते हैं, तो प्रोबेबिलिटी में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आपका प्रैक्टिस करना काम है तो उसको भी प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। नंबर एट क्वेश्चन में पढ़िएगा क्या लिखा जा रहा है। नंबर एट में लिखा जा रहा है कि दो पासों यानी डाइस को एक साथ उछालने पर उप, उन पर आए अंकों का योगफल कम से कम दस आने की प्रायिकता क्या है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कम से कम लिखा गया है, हमने आपको बताया कि कम से कम लिखा गया हो या फिर कुछ दूसरा तरीका से लिखा गया, ठीक है। तो कम से कम लिखा गया हो या फिर सीधे कुछ नंबर लिखा गया हो कि हाँ इतना आना चाहिए, इन दोनों में क्या होते हैं, अंतर होते हैं। हमने आपको लेक्चर नंबर वन में बताया था, ठीक है, आप उसको देखिएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन है हमारा कि what is the probability that the sum of the number on two dice is at least ten when they are toss simultaneously. जब दो डाइस को क्या करते हैं हम एक साथ आपको उछालते हैं तो जो उन दोनों डाइस पे जो नंबर आए उन दोनों का सम जो हो कम से कम दस हो, क्या हो, कम से कम दस, ठीक है। और कम से कम दस हो या फिर सीधे दस हो, इन दोनों में अंतर होता है। सीधे दस का है तो सिंपल आपका दस होना चाहिए, और कम से कम दस का है तो उससे ज़्यादा भी हो सकता है, यानी कम से कम दस होना चाहिए एटलीस्ट टेन, यानी कम से कम दस हो या फिर दस से ज़्यादा भी हो सकता है, दस से ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है, ठीक है। तो इस कंडीशन में हमारा क्या होगा, पॉसिबल आउटकम्स क्या हो सकता है बताइए, ठीक है। तो इस कंडीशन से हमारा पॉसिबल आउटकम्स क्या हो सकता है, तो सबसे पहले लिखेंगे ई का वैल्यू, यानी हमारा जो फेवरेबल आउटकम्स हो सकता है वो क्या क्या हो सकता है।
तो सबसे पहले तो हमारा दस एटलीस्ट टेन आए, ठीक है। तो एटलीस्ट टेन, तो सबसे पहले दस तो आना चाहिए और दस से ज़्यादा, तो दस कैसे आएगा? सबसे पहले छः, अगर चार और छः को जोड़े, यानी पहले पे चार आ जाए दूसरे पे छः, तब भी हमारा दस आएगा। पहले पे पाँच फिर दूसरे पे पाँच, तब भी हमारा दस आएगा। फिर क्या आ जाए, फिर पाँच आ जाए और फिर क्या आ जाए, छः आ जाए, ठीक है, तब भी हमारा क्या आएगा आपका दस नहीं एक ग्यारह आ जाएगा, ठीक है। तो ये भी हमारा हो सकता है, क्यों? क्योंकि एटलीस्ट टेन है, यानी दस से ज़्यादा भी हो सकता है, तो पाँच और छः भी हो सकता है, ठीक है। और क्या हो सकता है हमारा, और हो सकता है हमारा छः और चार, ठीक है। फिर क्या हो सकता है आपका छः और पाँच, और हो सकता है आपका छः और छः, ठीक है। ये हमारा क्या हो सकते हैं आपके ई के वैल्यू हो सकता है। तो यहाँ से हमारा फेवरेबल आउटकम्स कितना हो गया, तीन और तीन छः, ठीक है, ठीक है। यहाँ से एन एस का वैल्यू कितना हो गया हमारा, एन एस का वैल्यू हो गया हमारा, बताइए आपका हो गया दो डाइस है तो सिक्स का स्क्वायर यानी छत्तीस हो गया, ठीक है। तो पी का वैल्यू कितना हो जाएगा, N E upon N S, N E का वैल्यू सिक्स, एन एस का वैल्यू छत्तीस, यानी one upon six is the right answer. Option number कौन सा है, ए इज द करेक्ट, ठीक है। बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है नंबर नाइन्थ क्वेश्चन, ठीक है। नंबर नाइन्थ क्वेश्चन में क्या लिखा जा रहा है पढ़िएगा। नंबर नाइन्थ में लिखा जा रहा है कि ताश की गड्डी में से एक पत्ता खींचा जाता है। अब देखिए, अब यहाँ पे ताश वाला आ गया है आपका, यानी डेक वाला आपका क्वेश्चन आ गया है, कार्ड वाला क्वेश्चन। तो यहाँ पे क्वेश्चन में हमारा कि ताश की गड्डी से एक पत्ता खींचा जाता है तो इसके इक्का होने की प्रायिकता क्या है, यानी a card is drawn from deck of card, तो what is the probability that it is an ace, ठीक है। तो किसी भी ताश की गड्डी में एक पत्ता खींचने का प्रोबेबिलिटी क्या होगा, ठीक है। आपसे पूछा जा रहा है कि किसी भी ताश की गड्डी से एक पत्ता खींचने का प्रोबेबिलिटी अगर आपसे पूछा जाता तो आप इसका आंसर क्या लिखते, इसका आप लिखते हैं वन अपॉइंट फिफ्टी टू, ठीक है, वन अपॉइंट फिफ्टी टू लिखते हैं। लेकिन यहाँ पे आपसे वह क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है, यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है कि, कि क्या प्रोबेबिलिटी होगा जब हम किसी भी कह सकते हैं कार्ड से एक, अगर किसी भी डेक ऑफ कार्ड से हम क्या करें, एक कार्ड को ड्रॉन करें और जो हमारा कार्ड आए वो क्या हो आपका इक्का हो, क्या हो आपका हो, इक्का हो, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि किसी भी एस में यानी किसी भी पैक ऑफ कार्ड्स में हमारे जो कार्ड्स के गड्डी होते हैं उसमें इक्का कितना होता है, ठीक है। तो वहाँ पे हमारा जो एनी का वैल्यू होगा वो कितना होगा बताइए। तो किसी भी कार्ड्स में हमारा इक्का क्या होता है, चार होता है, चार उसमें सूट्स होते हैं, ठीक है। आपको पता होगा चार सूट्स होता है आपका इस प्रकार से, और सभी सूट्स में तेरह तेरह क्या होते हैं आपके, क्या होते हैं उसमें कार्ड्स होते हैं। तो ठीक है, तेरह चौके कितना हो गया, बावन हो गया। तो टोटल कार्ड्स कितना होता है, बावन होता है, ठीक है। और सभी कार्ड्स में क्या क्या होते हैं हमारे, एक एक का होते हैं, दो क्या होते हैं, दो लाल वाले होते हैं, जैसे मान लेते हैं ये दोनों क्या है आपके ब्लैक है और ये दोनों क्या आपके रेड है, ठीक है। रेड में क्या होता है, हॉट होता है, और आपका क्या होता है, आपका एक होता है आपका पान होता है, ठीक है। शायद यहाँ पे इस तरीके से दो रेड होते हैं और दो ब्लैक होते हैं, ठीक है। तो इन दोनों रेड और आपके इन दोनों ब्लैक, आपसे यहाँ पे रेड एक का नहीं पूछा जा रहा है, ना ही ब्लैक एक का पूछा जा रहा है, आपसे सिंपल पूछा जा रहा है इक्का कितना होगा। तो टोटल इक्का कितना हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, ठीक है। तो एनी का वैल्यू हो गया चार, एन एस का वैल्यू कितना हो गया आपका, तो एन एस का वैल्यू हो गया हमारा आपका बावन हो गया। क्यों बावन, क्योंकि टोटल कार्ड बावन होते हैं। तो यहाँ से पी का वैल्यू कितना हो जाएगा, पी का वैल्यू हो जाएगा एन ई अपॉन एन एस, क्या हो जाएगा आपको बताइए, एन ई अपॉन एन एस हो जाएगा। तो एन ई अपॉन एन एस हो जाएगा। एन ई का वैल्यू कितना है आपका? चार है और एन एस का वैल्यू कितना है? बावन है, ठीक है। तो चार अपॉन बावन यानी तेरह चौके बावन होता है, तो ये क्या हो गया आपका? वन अपॉन थर्टीन हो गया, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? वन अपॉन थर्टीन इसका प्रोबेबिलिटी होगा एक का आने का, ठीक है। बहुत ज़्यादा कोई इसमें कोई टफ क्वेश्चन नहीं था। यहाँ पे आपको एनी फिर से निकालना था। एनी क्या होगा हमारा? चार कार्ड, चार सूट्स होते हैं और चारों सूट्स में एक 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 का होगा, तो एनी का वैल्यू चार हो जाएगा। एन एस का वैल्यू बावन होगा, क्यों? क्योंकि टोटल कार्ड बावन होते हैं, ठीक है। नंबर टेंथ क्वेश्चन में लिखा जा रहा है कि ताश के गड्डी में से एक पत्ता यदृच्छा खींचा जाता है तो इसके, उसके लाल होने की प्रायिकता होगी। तो if a card is drawn from deck of cards the probability that it is red. कहा जा रहा है कि ताश की गड्डी में से एक पत्ता खींचा जाता है तो यहाँ से हमारा जो कह सकते हैं कि एन एस हो जाएगा टोटल आउटकम्स, वो कितना हो जाएगा आपका? बावन सी वन, ठीक है, यानी आपका बावन हो जाएगा, ठीक है। बावन तरीका से हम क्या कर सकते हैं, ताश की गड्डी में से पत्ता को खींच सकते हैं। और हमारा जो एनी हो जाएगा, यानी कह सकते हैं कि टोटल जो हमारा फेवरेबल आउटकम्स होगा वो क्या हो जाएगा, तो वो जो ताश का खींचा हुआ पत्ता होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, रेड होना चाहिए, ठीक है। तो रेड आने का क्या प्रोबेबिलिटी हो सकता है, तो देखिए टोटल हमने कहा है कि चार सूट्स होते हैं और दो सूट्स लाल होते हैं और दो सूट्स क्या होते हैं, ब्लैक होते हैं। तो दो सूट्स लाल हो गए तो एक सूट में तेरह होता है तो दूसरे सूट में भी तेरह, तो तेरह तेरह कितना हो जाएगा आपका, छब्बीस हो जाएगा। यानी एनी का वैल्यू कितना हो गया आपका, छब्बीस हो गया। तो पी का वैल्यू कितना हो जाएगा, छब्बीस अपॉन बावन, ठीक है। तो ये आपका कितना टाइम्स कट गया, ये आपका हो गया वन अपॉन टू, क्योंकि ये आपका टू टाइम्स कटेगा तो वन अपॉन टू क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन मैच करेंगे, option number C is the correct answer, ठीक है। तो इस तरीके से क्या करते हैं, इन क्वेश्चंस को बनाते हैं। अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट रहेगा तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे जरूर पूछ सकते हैं, ठीक है। और आने वाले समय में और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं आपके प्रोबेबिलिटी पे, उसको भी बताया जाएगा, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। जैसे जैसे बताया जा रहा है उसको सीखते चलिए, और बुक्स है आपके पास, जो भी कुछ है आपके पास उससे प्रैक्टिस करते चलिए, ठीक है। चलिए रखते हैं इस वीडियो को यहीं पे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।